हेलो साथियों, जैसे कि मैंने आपको rbse twelfth class English का पेपर बताया था, उसी प्रकार से मैं आपको बताने वाला हूँ इंडियन हिस्ट्री का पेपर जो है ग्यारह अप्रैल को होने वाला है, यानी कि भारतीय इतिहास का। ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, डरने की आवश्यकता नहीं है, घबराने की आवश्यकता नहीं है, बस इस वीडियो को पूरा देखना है, आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्प हो जाएगी, आपकी सारी टेंशन दूर हो जाएगी। तो इस वीडियो कंप्लीट देखना है, जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं rbse twelfth class के लिए वो सारे लेके आ चुका हूँ पूरे तरीके से, तो पूरा वीडियो देखिएगा। हम बात करते हैं सेक्शन ए के बारे में, तो सेक्शन ए देख लेते हैं सबसे पहले आपका। तो सबसे सेक्शन ए के अंदर एक पा रहे हो कि निम्नलिखित में से कौन से पूरा स्थलों की पूरी बस्ती किलेबंद थी। साथ में आपको इंग्लिश वर्जन की भी आप देख सकते हो, आपको हिंदी में आंसर देने वाला हूँ। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा दोस्तों, वो हो जाएगा धोलावीरा और लोथल। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा धोलावीरा और लोथल। ओके, इसमें जो है पूरी बस्ती किलेबंद थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किन पुरास्थलों में मनकों में छेद करने के लिए विशेष उपकरण मिलते हैं? तो वो जगह थी कौन सी, तो वो थी चुनहोदरो, लोथल और धोलावीरा। ये बिल्कुल सही आंसर है। अगर आपको ये भी क्वेश्चन आ रहा है तो आप समझ लीजिए कि आपकी तैयारी अच्छी है, और अगर थोड़ा बहुत आपके सही हो रहे हैं तो आप इसका मतलब थोड़ी सी प्रैक्टिस की जरूरत है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आपको भारतीय इतिहास के पेपर में घबराना नहीं है, बस जैसा पेपर है आपको बस लिखते जाना है। ओके, पेपर का लेवल बहुत ईजी रहने वाला है, जैसे कि यहाँ पे रहा था आपका हिंदी और इंग्लिश का। तो क्वेश्चन देखिए, अशोक के अधिकांश अभिलेख किस भाषा में मिलते हैं? तो ये क्वेश्चन पता ही है, बहुत ईजी क्वेश्चन है, हर बार एग्जाम में आता है। आप क्लास सिक्स से इस क्वेश्चन को पढ़ रहे हो तो वो मिलता है प्राकृत भाषा से। ओके, तो अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत के प्रारंभिक आहत किस धातु में डाले गए थे? ठीक है, यानी कि धातुओं से बनाए गए थे। तो वो किस धातु के बनाए हुए थे? वो बनाए थे चांदी और तांबा का। ठीक है, तांबा जो है मुख्य रूप से प्रयोग में लिया गया था। ओके, चांदी भी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रयाग प्रशस्ति की रचना किसने की थी? तो आप सभी जानते हैं कि हरिसेन यानी कि जो दर, दरबारी कवि थे, किसके थे? समुद्रगुप्त के। उन्होंने ही जो है प्रयाग प्रशस्ति की रचना की थी। मतलब ये भी आपको याद रखना है कि दरबारी कवि किसके थे? तो वो थे समुद्रगुप्त के। निम्न में से किस यात्री ने दारा शिकोह के चिकित्सक के रूप में सेवा दी थी? तो वो उनका नाम था, वो था फ्रांसवा बर्नियर। ओके, तो बहुत इजी क्वेश्चन आपके लिए रहेगा। कौन से मस्जिद कश्मीर में मुकुट का नगीना समझी जाती है? हाँ, वही मस्जिद जो श्रीनगर के अंदर है। क्या नाम है उसका? उसका नाम है हमदान मस्जिद। इसको जो है मुकुट का नगीना कहते हैं। ओके, अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, यूनेस्को द्वारा कब हम्पी को विश्व पुरातत्व स्थल घोषित कर दिया गया था? तो जल्दी से जो आप मुझे इसका कमेंट बॉक्स में कमेंट दीजिएगा, क्या जो इसका सही आंसर है वो हो जाएगा उन्नीस सौ छियासी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अमेरिका में दास और प्रथा को लेकर गृह युद्ध की स्थिति कब तक रही थी? तो वो कब रही थी? वो अठारह सौ उन्नीसवीं सदी में रही थी, यानी कि अठारह सौ इकसठ से लेकर अठारह सौ पैंसठ के मध्य में जो है स्थिति बनी रही थी। हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, ब्रिटिश सरकार ने अवध के किस नवाब पर कुशासन का आरोप लगाकर उसे कलकत्ता निष्कासित कर दिया था? तो उनका नाम क्या था दोस्तों, ये आपको बताना है। तो उनका नाम है वाजिद अली शाह। वाजिद अली शाह, याद रखिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, कॉपी में नोट करते जाइए जो भी क्वेश्चन बता रहा हूँ। वैसे एंड में बता दूँ कहाँ से आपको डाउनलोड करना है, तो इसलिए वीडियो कंप्लीट देखना, साथ में समझाने वाला भी हूँ आपको। ओके, और लास्ट में ये भी टिप्स देने वाला हूँ कि आपको किस प्रकार से जो है नंबर एक्स्ट्रा लेना है इंडियन हिस्ट्री के अंदर।
ताकि आपको थोड़ा बहुत जवाब आता है तो भी उसके अंदर पूरे पूरे नंबर कैसे लें, थोड़ा बहुत नहीं आता तो कैसे उसके अंदर नंबर लें। ईस्ट इंडिया कंपनी ने सर्वप्रथम किस बंदरगाह को अपनी व्यापारिक गतिविधियों का केंद्र बनाया था? तो वो कौन सी बंदरगाह थी? वो सूरत बंदरगाह थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, असहयोग आंदोलन। ओके, पता है कब होता है असहयोग आंदोलन? पता है ना आप सभी को? हाँ, असहयोग आंदोलन की समाप्ति के पश्चात जस्टिस सी एन ब्रूमफील्ड ने गांधी जी को कितने वर्ष की सजा सुनाई थी? तो वो सुनाई थी छः वर्ष। छः वर्ष की जो है सजा सुनाई थी कितने असहयोग आंदोलन के बाद। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, आपके रेगिस्तान की पूर्ति आ जाती है। इसमें देख पा रहे हैं हम प्रारंभिक भक्ति आंदोलन लगभग कितने शताब्दी में अलवारों और न्यायों के नेतृत्व में रहा, ये आपको बताना है। फिर देखिए नेक्स्ट, उन्नीसवीं शताब्दी के प्रारंभिक वर्षों के किसने जो है राजमहल की पहाड़ियों का दौरा किया था। नेक्स्ट देखिए अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत के गवर्नर जनरल कौन थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बम्बई में किस शैली को उष्णकटिबंधीय मौसम के अनुकूल बनाया गया। इसके बाद नेक्स्ट देखिए, अमेरिकी समाचार पत्रिका जो है उसमें किसने जो है गांधी जी की काठे सॉरी कद काठी का मजाक उड़ाया था, उसका नाम क्या था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, औपनिवेशिक शहर कलकत्ता में ब्रिटिश कला किला जो है किससे कहा गया है, ये आपको बताना है। जो आपको एक बार पहले सारे क्वेश्चन बता देता हूँ, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो एग्जाम की दृष्टि से रहने वाले हैं, आप सभी को आंसर भी जो इसके मिल जाएंगे, डरने की आवश्यकता नहीं है, पेपर की पीडीएफ मिल जाएगी, बस आप पढ़ते रहिए इसी प्रकार से। नेक्स्ट क्वेश्चन देख पा रहे हो, महाभारत का समालोचना जो है संस्करण कितने वर्ष में हुआ था। उसके बाद नेक्स्ट है, किस उपनिषद में आचार्यों और शिष्यों की उत्तरोत्तर पीढ़ियों को मातृ नामों से निर्देशित किया गया था। भारत आने से पहले इब्न बतूता किन प्रदेशों की यात्रा कर चुके थे। उसके बाद नेक्स्ट देखिए, कौन से यात्री भारत में जो देखता था उसकी तुलना यूरोपीय स्थिति में करता था। किस तरह शिव भक्त ने अपने उद्देश्य की प्राप्ति के लिए घोर तपस्या का मार्ग अपनाया था। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहने वाला है ये वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किराया जीवी शब्द से आपका क्या अभिप्राय है। नेक्स्ट देखिए, बम्बई ढक्कन में प्रथम राजस्व बंदोबस्त कब लागू किया गया था। उसके बाद नेक्स्ट है, आरंभिक भारत की किस महारानी ने सत्ता का उपभोग किया था। उसके बाद देखिए, इब्न बतूता के अनुसार दिल्ली शहर में कितने दरवाजे थे और इनमें से सबसे विशाल दरवाजा कौन सा था। फिर देखिए, पांचवा रिपोर्ट किस समिति के द्वारा तैयार की गई थी, यानी क्वेश्चन का आप लेवल देख पा रहे हो, कितने आते हैं कितने नहीं आते, आपको इससे समझ आ गया होगा कि आपकी तैयारी किस प्रकार से है। किस गवर्नर जनरल ने अपनी काउंसिल शिमला में स्थानांतरित की थी। उन्नीसवीं शताब्दी में भारत में कौन से रेलवे नगर स्थितियों में आए थे। तो मैं यहाँ पे आपको पहले सूचित कर देता हूँ कि जो भारतीय इतिहास सब्जेक्ट है, जो आपका ये पेपर होने वाला है, इसमें आप नंबर ला सकते हो, परसेंटेज को बढ़ा सकते हो। तो बिल्कुल इस पेपर को ऐसे मत जाने दीजिएगा, मेहनत कीजिएगा अच्छे तरीके से। ओके, नेक्स्ट देखिए, उत्तर हड़प्पा तथा अनुवर्ती संस्कृति किसे कहा गया है। छठी शताब्दी में ईसा पूर्व में जो है छठी शताब्दी ईसा पूर्व तक कृषि क्षेत्र में कोई दो परिवर्तन आपको लिखने हैं। महाभारत एक गतिशील ग्रंथ है, आपको टिप्पणी लिखनी है इस पर। संक्षिप्त का मतलब छोटी टिप्पणी लिखनी है, ऐसा नहीं कि आप लेख लिख दो बड़ा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख पा रहे हो कि अल बरूनी ने ब्राह्मणवादी व्यवस्था की किस मान्यता को अस्वीकार कर लिया है। ओके, फिर देखिए तज़किरा क्या है, भारत में पहली तज़किरा कौन सी है, वह किसने लिखा। फिर देखिए, विजयनगर के शासक अमर नायकों पर नियंत्रण बनाए रखने के लिए क्या नीति अपनाते थे और विजयनगर की स्थापना किसने की, आपको पता ही होगा हरिहर बुक्का।
थे, उन्होंने की थी, कब की थी? तेरह सौ उनचालीस में की थी। लोटस महल पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखनी है। और चिन्हाट का युद्ध कब हुआ और किसके मध्य लड़ा गया? सूर्यास्त विधि कानून क्या था? हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। महात्मा गांधी के रचनात्मक कार्यों का उल्लेख करना है। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में शामिल ने कहा, शाहमल ने कहाँ से नेतृत्व किया और इस पर आपको टिप्पणी लिखनी है। नेक्स्ट है, भारत का वृत्तांत लिखने में अल बरूनी के सामने आई किन्हीं दो समस्याओं का उल्लेख करना है। फिर है मध्यकालीन दक्षिण भारत के शहरों की मुख्य विशेषता आपको लिखनी है। जो भी दक्षिण भारत के अंदर आपके जो भी हाँ शहर आते हैं उनके बारे में। सेक्शन सी भी देख लेते हैं, इसमें जो बड़े क्वेश्चन आ चुके हैं, इसमें आपको बड़ा ही लिखना है। दस सौ शब्द है तो मतलब आपको दस से बारह लाइन तो लिखनी है, मतलब आप समझ सकते हो कितने आपको लिखना है। हड़प्पा लिपि, मोहर व बाट प्रणाली एक संक्षिप्त टिप्पणी कीजिए, इस पर आपको सॉरी लेख लिखना है, ठीक है, तो आप थोड़ा सा बड़ा लिखेंगे। तो ऐसे में आपको जो है अथवा वाले क्वेश्चन में बताने वाला होता हूँ, लेकिन आपको दोनों तैयार करना है, दोनों बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। ऐसा नहीं कि आप एक तैयार करें, क्योंकि दोनों में से एक जो एग्जाम में मिलने का बहुत ज़्यादा चांसेस रहता है। हड़प्पा संस्कृति में सत्ता तथा शासक वर्ग के अस्तित्व के संबंध में क्या तर्क वितर्क दिए जाते थे, इसकी विवेचना करनी है। हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। अठारहवां, मौर्य साम्राज्य की जानकारी के प्रमुख स्रोतों पर एक लेख लिखना है। इसके अथवा में आप कह सकते हैं कि भारतीय इतिहास की जानकारी में सिक्के बहुत महत्वपूर्ण सहायक थे, ये आपको बताना है। हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। कृष्ण देव राय की प्रमुख उपलब्धियां की व्याख्या करनी है। अथवा में है विजयनगर साम्राज्य की किले बिंदियों की प्रमुख विशेषता लिखनी है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हो जाएगा। बीसवां क्वेश्चन, उन्नीसवीं शताब्दी में नगर नियोजन को प्रभावित करने वाला कारक कौन सा है और औपनिवेशिक शहर मद्रास की नगर नियोजन का व्याख्या करनी है। हम बात करते हैं सेक्शन डी जो बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है। इसके अंदर आपको टोटल चार क्वेश्चन देखने को मिलने वाले हैं, जिसमें देखिए सॉरी तीन क्वेश्चन जो आपका इक्कीस और बाईस, मतलब टोटल आपके क्वेश्चन जो है तीन ही आने वाले हैं, ठीक है। इसमें हम बात करते हैं तेईस क्वेश्चन आने वाले हैं। चार विभिन्न प्रकार के स्रोतों को स्पष्ट कीजिए जिनके माध्यम से हमें गांधी जी के बारे में जानकारी प्राप्त होती है। तो कोई भी आपको चार स्रोत जो है पॉइंट बना के लिखना है। इंडियन हिस्ट्री में आपको नंबर लाने का यही पॉइंट है कि आपको पॉइंट बना के लिखना है, ताकि टीचर को लिखे कि हाँ भाई इसने पॉइंट बना के लिखा है, साथ में थोड़ा सा ज़्यादा लिखा जाएगा। आप कम शब्दों में थोड़ा ज़्यादा लिख दोगे और आपको आंसर बिल्कुल परफेक्ट नंबर मिलेगा। अथवा मैं देखिए मैंने आपको जो इंपॉर्टेंट टिप्स है वो दे दी है नंबर लाने की। महात्मा गांधी के बारे में कौन कौन सी चमत्कारिक सॉरी चमत्कारिक और अविश्वसनीय अफवाहें फैल रही थी, विस्तार से व्याख्या कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शेख निजामुद्दीन औलिया के खानकाह के प्रमुख विशेषता आपको बतानी है, जो मतलब खानकाह था उनका, उनकी विशेषता क्या थी। फिर देखिए, क्या बाबा गुरु नानक देव किसी नवीन धर्म की स्थापना करना चाहते थे? आपको सिंपली लेकर लेकर लिखना है। भारत में मानचित्र निम्नलिखित ऐतिहासिक स्थलों को अंकित कीजिए, जो मैं आपको इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बताता हूँ, वो है बनारस, लोथल हो गया, ठीक है, मद्रास हो गया, अमृतसर हो गया, ओके, कालीबंगा हो गया, अथवा में देखिए सूरत हो गया जो आपकी बंदरगाह है, कलिंग हो गया, विजयनगर हो गया, पाटलिपुत्र हो गया जो बिहार के अंदर है। तो ऐसे में आप सभी के लिए मैप ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इस प्रकार से पूरे ऐसा आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। मैं आशा करता हूँ कि आप बहुत अच्छी मेहनत करेंगे और बहुत अच्छे नंबर लाएंगे। आपको कोई भी सुझाव हो, कोई भी डाउट्स हो, कमेंट में कमेंट कीजिएगा, मैं आपका हंड्रेड परसेंट रिप्लाई दूंगा। और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिए, क्योंकि आपको इंडियन हिस्ट्री के इसी प्रकार से और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिलेंगे और भी सब्जेक्ट के मिलेंगे, तो उसका वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा।
तो अब बात कर लेते हैं किस प्रकार से पूरी पीडीएफ को आपको डाउनलोड करना है।
देखिए आंसर की को डाउनलोड करने का बहुत सिंपल तरीका है। जो मैंने आपको पेपर बताया वो पेपर भी डाउनलोड कर सकते हो, आंसर की भी डाउनलोड कर सकते हो। गूगल पे सिंपली सर्च कीजिए ज्ञान अलर्ट डॉट कॉम, पहला लिंक आएगा, सिंपली उस पर क्लिक करना है। मैं क्लिक कर देता हूँ। जैसे आप क्लिक करोगे तो इस प्रकार का होम पेज खुल जाएगा। जैसे कि आपको R B S E twelfth class की आपको आंसर की यानी कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डाउनलोड करने हैं, साथ में आंसर की भी डाउनलोड करने हैं, तो यहाँ पे आपको सारे मिल जाएंगे। जैसे हमारे पास इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के जो यहाँ पे लिंक आ चुका है, सिंपली आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपके सामने जो है वेबसाइट खुलकर जो मेन पेज है वो खुलकर आ जाएगा। इसका डायरेक्ट लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो यहाँ से आपको जो भी पेपर चाहिए सिंपली डाउनलोड पर क्लिक करना है और पेपर आपके मोबाइल में डाउनलोड हो जाएगा। तो आपको अपने पेपर की अग्रिम शुभकामनाएं।